HELLO ENGINEERS, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि beam पे स्टील यानी कि लोहा किस तरह से लगता है। तो आज के इस वीडियो में पूरी डिटेल्स के बारे में हम बातचीत करेंगे कि टॉप में कौन सी बार लगती है, बॉटम में एक्स्ट्रा बार्स क्या हो सकती हैं, सारी की सारी डिटेल्स जानेंगे और ये क्यों लगती है इसके बारे में भी जानकारी लेंगे। सो देरी ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम एक फ्रेम लेते हैं। क्लियर? सबसे पहले हमने दो कॉलम और एक beam का फ्रेम लिया सिंपली समझने के लिए। तो इस पार्ट में सबसे पहले हम देखते हैं जो कॉलम के सेंटर से कॉलम के सेंटर तक का जो इफेक्टिव स्पान है वो कितना है, चार मीटर यहां पर इफेक्टिव स्पान हो गया। उसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं beam साइज, जो हमने beam का साइज एक एग्जांपल के तौर पर लिया हुआ है वो है ढाई सौ क्रॉस तीन सौ एम एम, और जो कॉलम का साइज लिया हुआ है एग्जांपल के तौर पर वो है हमारा तीन सौ एम एम क्रॉस तीन सौ एम एम का कॉलम का साइज है। अब यहां पर हमको अगर मैं आपसे कहूं कि अरे beam का क्लियर स्पान निकाल कर बताओ, इफेक्टिव स्पान तो चार मीटर है, क्लियर स्पान निकाल कर बताओ, तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? जो हमारा कॉलम का साइज है तीन सौ यहां से तीन सौ यहां से, तो हम इसका आधा यानी कि डेढ़ सौ और यहां से आधा यानी कि डेढ़ सौ माइनस करेंगे टोटल, तो हमारे पास थ्री पॉइंट सेवन मीटर का beam का क्लियर स्पान आ जाता है। क्लियर है? अब यहां पर हमको एक चीज समझना है कि जब भी beam पर लोड लगता है, किस तरह से यहां पर यूडीएल देखिए, इस तरह से यूडीएल लगता है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड। तो इस तरह से जब यूडीएल लगता है तो यहां पर beam किस तरह से एक्ट करती है, ये पूरा का पूरा आज हम समझने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं engineer Akash Bohare एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके पसंदीदा चैनल civil guruji पे, जहां पर हम बात करते हैं civil Engineers के बारे में। आप मेरे वीडियोस को बहुत ज्यादा प्यार देते हैं और सपोर्ट भी करते हैं, तो आप ही की डिमांड्स पर मैं हर एक टॉपिक लेते आता हूं। और भी अगर टॉपिक्स में आपको मुझसे जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर कमेंट करिए, क्योंकि यार कमेंट सेक्शन तो सिर्फ और सिर्फ आपका। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। तो आगे बढ़ते हैं और चीजों को समझते हैं। सबसे पहले हमने जो सैंपल लिया है, इसी सैंपल का अगर एवरेज बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाया जाए और इसको मैं वन लाइन में डिस्क्राइब करूं तो ये देखिए कुछ इस तरह का बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनता है। अगर मैं इस लाइन की बात करूं तो ये हो गया हमारा न्यूट्रल एक्सिस। क्लियर है क्या? ये सभी को क्लियर है? ये हमारा न्यूट्रल एक्सिस हो गया। अब यहां पर इस एवरेज बेंडिंग मोमेंट डायग्राम में यहां पर जो हमारा आप देख रहे हैं न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर यहां पर हमारा आता है नेगेटिव मूवमेंट और इस न्यूट्रल एक्सिस के नीचे यहां पर आता है हमारा पॉजिटिव मूवमेंट। जब बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनता है अलग-अलग लोडिंग्स के लिए, जैसे कि अगर मान लेते हैं W अगर यहां पर लोड आ रहा है यूडीएल के फॉर्म में, तो W L square by twelve यहां पर नेगेटिव मूवमेंट आ जाता है इस न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर, और ठीक उसी तरह से W L square by twenty four इस न्यूट्रल एक्सिस के नीचे पॉजिटिव मूवमेंट आता है। तो इसी बेसिक थीम पर ही डिपेंड है कि स्टील यानी कि लोहा कहां लगता है और किस तरह से लगता है। जहां पर भी ये बेंडिंग मूवमेंट का इफेक्ट आता है इस तरह से यहां पर आप देख रहे हैं, यहां कॉर्नर से यानी कि सपोर्ट पर नियर द जंक्शंस जो हमारा कॉलम का पार्ट है, यहां पर नेगेटिव आ रहा है, ठीक इसी तरह से यहां पर भी नेगेटिव आ रहा है, तो यहां पर स्टील ज्यादा आएगा। ठीक उसी तरह से जहां पर आप यहां पॉजिटिव देख रहे हैं बॉटम पर, तो न्यूट्रल एक्सिस के नीचे स्टील यहां पर ज्यादा आएगा। इसका मतलब कि जो भी आपका स्टील जिस भी जगह जिस भी हिसाब से लगता है वो डिपेंड करता है कि वहां पर बेंडिंग मूवमेंट कितना या किस तरह से आ रहा है। तो यहां पर जो चीज हमने समझी, अगर मैं इसी सेम टू सेम डायग्राम को अगर मैं beam पर लेकर जाऊं तो वो किस तरह से दिखेगा हम देखते हैं कि सबसे पहले देखिए ये हमारा न्यूट्रल एक्सिस आ गया beam पर, ये हो गया हमारा एन ए यानी कि न्यूट्रल एक्सिस, ठीक है। अब इस न्यूट्रल एक्सिस पे जो हमारा इस तरह से कुछ बेंडिंग मोमेंट डायग्राम आया था, तो यहां पर हमने देखा था कि भाई यहां एंड पर नेगेटिव आ रहा है, यहां पर भी नेगेटिव और बीच में पॉजिटिव मोमेंट जनरेट हो रहा है क्योंकि सेंटर पर मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट होता है। तो यहां पर हमको जो देखने वाली बात है कि यहां पर देखिए जो दो पॉइंट आपको दिखते हैं, यानी कि जो न्यूट्रल एक्सिस से क्रॉस करते हुए आते हैं, जब यहां पर ये नेगेटिव पॉजिटिव की ओर कन्वर्ट होता है तो ये न्यूट्रल एक्सिस पर कहीं पर लाई करता है और ये हमारा पॉइंट क्या कहलाता है, पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर। ये हमारा पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर क्यों होता है, क्योंकि यहां पर जो मूवमेंट या फिर हम शियर भी बोले तो ये हो जाता है जीरो, यहां पर किसी भी तरह का इफेक्ट या फर्क नहीं पड़ता है। तो ये वाला जो जोन होता है ये हमारा सबसे सेफ जोन होता है अगर मैं बात करूं हमारे beam के केस में या फिर स्लैब के भी केस में, जो मैंने बहुत सारे वीडियोस में आपको इंफॉर्मेशन भी दी है, तो ये हमारा सबसे सेफ जोन होता है। अब बात करते हैं कि भाई जब यहां पर हमें पता चल जाता है कि हम, हमें भाई साइड में हमारी बार कहां आने वाली है, मैक्सिमम ऊपर की ओर आने वाली है, और बीच में मैक्सिमम बार कहां आने वाली है, नीचे की ओर आने वाली है, तो इसको किस तरह से लगाया जाता है, ये किस तरह से बार्स की प्लेसिंग होती है beam में, तो ये अब हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले फिर से हम एक फ्रेम ले लेते हैं, इस बार मैंने थोड़ा सा इसको एनलार्ज कर दिया ताकि बार्स की प्लेसिंग और पोजिशनिंग नेमिंग आपको अच्छे से समझ में आ जाए इस वीडियो में। तो सबसे पहले देखिए, सबसे पहले लगती है हमारी टॉप मेन बार जो कि ऊपर की ओर होती है। अब मेन बार क्यों और कौन सी बार को मेन बार कहते हैं, जो भी बार किसी एक सपोर्ट से लग के चालू होती है और दूसरे एंड सपोर्ट तक जाती है वो कहलाती है हमारी मेन बार। क्या कहलाती है हमारी मेन बार। अब ये ऊपर की ओर लग रही इसीलिए ये कहला रही है टॉप मेन बार। क्लियर है क्या? अब आप यहां पर देख रहे होंगे कि सर ये तो beam का जो क्लियर स्पान है 3.7 मीटर, ये तो समझ में आ गया कि ये मेन बार कहला रही है, लेकिन ये बार देखिए ये अंदर भी तो जा रही है। अब ये जो बार अंदर जा रही है क्यों जा रही है, वो इसी वजह से जा रही है क्योंकि इसको एंकर करना होगा। जो beam में beam को सपोर्ट करना है तो beam का लोड डिस्ट्रीब्यूट करना है कॉलम पर, तो beam की जो स्टील reinforcement है वो अपना लोड डिस्ट्रीब्यूट करेगी कॉलम पर। जब वो लोड डिस्ट्रीब्यूट करती है तो हमको एक सर्टेन अमाउंट ऑफ लेंथ को अंदर डालना पड़ता है कॉलम के reinforcement के साथ। अब ये जो लेंथ होती है यानी कि इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक की जो लेंथ होती है इसे हम कहते हैं डेवलपमेंट लेंथ यानी कि एलडी, या फिर इसे हम कहते हैं एंकरेज लेंथ भी, डेवलपमेंट लेंथ या फिर एंकरेज लेंथ।
तो यहां पर जो एंकरेज यानी कि डेवलपमेंट लेंथ की वैल्यू होती है इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक की, वो होती है 50 D, 50 into diameter of bar. For example कि हमने भी ये ले लिया कि यहां पर जो हमारी बार यूज हो रही है वो है टॉप मेन बार के लिए, जो हमारी बार यूज हो रही है वो हो रही है 12 एम एम की। क्लियर, 12 एम एम की हमारी बार यूज हो रही है। तो इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 50 इंटू कितना हो जाएगा 12, दैट इज 600 एम एम। क्लियर है क्या यहां पर? तो 600 हमारी यहां से लेकर यहां तक की वैल्यू हो जाएगी। अब सेम बात करूं तो इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक की जो क्लियर लेंथ है वो कितनी हो रही है, 3.7 मीटर, तो प्लस 3700 एम एम में कन्वर्ट कर दिया। क्लियर। फिर यहां पर भी तो एंकर हो रही है, इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक ये एंकर हो रही है, तो ये भी हमारी कौन सी हो जाएगी 50D, तो यहां पर प्लस 600। ये मैं जनरली आपको बता रहा हूं, अगर आपको डिटेल पर BBS सीखना है इसका तो नीचे लिंक पर मैंने यहां आई बटन पे भी और डिस्क्रिप्शन पे भी इसका वीडियो लिंक दे दिया है। डिटेल पे कंटिन्यूअस beam का BBS आप उस वीडियो से जाकर सीख सकते हैं। तो यहां पर जैसे ही मैं कंक्लूड करूंगा तो यहां पर मेरा 3700 प्लस 1.2 is equal to 4.9 metre हमारा Cutting length आ जाएगा। क्लियर, यहां से लेकर यहां तक का डायरेक्ट Cutting length हम हमारे पास आ गया। तो अगर आपको डिटेल पर जानना है तो वीडियो को जरूर फॉलो करिए। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट बार लगती है तो टॉप मेन बार होगी। अब सेम इसी तरह से हमारी लगती है बॉटम मेन बार, जो कि यहां से स्टार्ट होती है और ठीक इसी तरह से यहां पर आकर एंड होती है। यहां पर भी डेवलपमेंट लेंथ यानी कि एलडी आता है, सेम वैल्यू। अगर इसका डायमीटर 12 है तो इन दोनों की लेंथ एकदम सेम होगी, लेकिन अगर यहां पर डायमीटर चेंज है, क्लियर, अगर इस बॉटम मेन बार का डाया चेंज अगर 16 है तो यहां पर क्या आ जाएगा 15 टू 16, 15 टू 16 आ जाएगा। तो यहां पर वैल्यूज चेंज होती है, तो आपको इस चीज का खास ध्यान देना है बॉटम मेन बार के केस में अगर डाया इसका बदल रहा है। तो अभी तक हमने दो बार देख ली, टॉप मेन बार और बॉटम मेन बार। अब ये दोनों बार का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क होता है वो क्या है, beam को प्रॉपरली फ्रेम स्ट्रक्चर प्रोवाइड करना, beam को प्रॉपर सपोर्ट प्रोवाइड करना। अब beam आपकी या तो रेक्टेंगुलर या तो स्क्वायर होने वाली है, तो यहां पर जो मिनिमम नंबर ऑफ बार्स आएंगी, आप समझिए जो मिनिमम नंबर ऑफ बार्स आएंगी वो 4 तो होंगी ही होंगी। 4 नंबर्स यानी कि दो ऊपर के जोन पर और दो नीचे के जोन पर, ये मिनिमम नंबर ऑफ बार्स तो आना ही आना है beam के फ्रेम में। अब इसके अलावा जो भी load as per load design किया जाएगा आपके स्ट्रक्चर engineer के द्वारा, तो उस बेसिस पर हमको जो ड्राइंग पे मेंशन होगा और अलग-अलग बार्स आती हैं, लेकिन वो साइट पर कैसे एग्जीक्यूट करना है उसके क्या चेकलिस्ट या फिर क्या टर्म्स नॉर्म्स होते हैं वो अब हम डिस्कस करते हैं। तो इसके बाद जो नेक्स्ट और तीसरी बार आती है वो आती है टॉप एक्स्ट्रा बार। अब इस टॉप को हम एक्स्ट्रा बार क्यों कह रहे हैं, क्योंकि जैसा हमने बेंडिंग मोमेंट डायग्राम पे देखा था कि भैया जो जंक्शंस के सपोर्ट वाला जोन होता है, एक लेफ्ट और राइट सपोर्ट वाला, वहां पर नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट ज्यादा होता है। क्लियर है? इसका मतलब कि वहां पर सपोर्ट और स्टील भी ज्यादा चाहिए होता है। तो इसी वजह से जो सपोर्ट्स के कॉर्नर होते हैं, यानी कि जो जंक्शन वाले पार्ट होते हैं, वहां पर टॉप एक्स्ट्रा बार आता है टॉप की ओर। क्यों? क्योंकि यहां पर बेंडिंग मोमेंट ज्यादा आ रहा होता है। क्लियर Engineers? अब बात करते हैं कि भाई ये टॉप एक्स्ट्रा बार है, इसकी Cutting length सेम उसी तरह से निकलेगी। फॉर एग्जांपल यहां से लेकर यहां तक के पॉइंट की वैल्यू होती है हमारी 50 D, same 50 into diameter of bar, और टॉप एक्स्ट्रा भी फॉर एग्जांपल 12 एम एम की ही है, तो यहां से जो हमारी वैल्यू आएगी 600 आ जाएगी। लेकिन अब ये सबसे बड़ा क्वेश्चन अराइज होता है और आपके माइंड में भी डाउट होता है कि सर जो टॉप एक्स्ट्रा जो ये बाहर निकलकर आती है वो कितने डिस्टेंस तक आती है। तो मैं आपको बेसिक जनरल थंब रूल ही बता रहा हूं, और ये किस बेसिस पर बता रहा हूं, जितने भी ड्राइंग्स आज तक मैंने वर्कआउट किए हैं और एज पर साइट कंडीशंस भी और जो नॉलेज मैंने लिया है उसके बेसिस पर जो हमारी टॉप एक्स्ट्रा की जो डिस्टेंस होता है वो कितना होता है, एल बाय फोर। और एल कहां है हमारा, यहां पर देखिए effective span L is equal to 4 metre, यानी कि इस कॉलम के सेंटर से इस कॉलम के सेंटर तक का हमारा लेंथ कितना है, 4 मीटर। तो एल बाय फोर मैं करता हूं तो फोर बाय फोर यानी कि 1 मीटर। इसका मतलब कि इस कॉलम के फेस से, यहां पर आप देख रहे हैं कॉलम के फेस से लेकर इस 1 मीटर तक ये टॉप एक्स्ट्रा हमारी निकल के आएगी। अगर ये स्पान आपका 5 मीटर हुआ तो फाइव बाय फोर उतना आगे आएगा, 6 मीटर हुआ तो छह बाय फोर यानी कि 1.5 मीटर तो उतना ही आगे निकल कर आएगा। इस चीज को आपको खास ध्यान देना है। क्लियर Engineers? अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पर कि जैसे ही टॉप एक्स्ट्रा समझ में आ जाता है तो इसका Cutting length निकालने के लिए क्या हुआ, टॉप एक्स्ट्रा का Cutting length कैसे निकल जाएगा भाई, यहां से लेकर यहां तक हमारा कितना हो गया, फिर से सेम 600 mm, क्योंकि 50 D 50 into diameter of bar plus अब एल बाय फोर यानी कि 1 मीटर यानी कि 1000। क्लियर है? तो इसका जो हमारा आंसर आएगा वो कितना आएगा, 1.6 मीटर आ गया। क्लियर? यहां से जो हमारा टॉप एक्स्ट्रा, अगर आपको डिटेल पर Cutting length जैसे मैंने बताया नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन पर वीडियो दिया गया, आप वहां पर जाकर चेक कर सकते हैं। ये हो गई हमारे तीसरे नंबर की बात। अब जैसे कि हमने देखा था कि भाई जो साइड सपोर्ट्स हैं वहां पर मूवमेंट का इफेक्ट ऊपर तरफ ज्यादा था नेगेटिव। क्लियर है, हमारे जो न्यूट्रल एक्सिस है उसके ऊपर। अब जैसे मैं सेंटर पर आता हूं तो सेंटर पर जो मूवमेंट का इफेक्ट है वो बीच में यानी कि न्यूट्रल एक्सिस के नीचे ज्यादा होता है। तो इसी वजह से यहां पर जो बार लगती है हमारी वो कौन सी लगती है, bottom extra bar. Clear engineers? जो हमारी पहली बार होगी टॉप एक्स्ट्रा, दूसरी बार होगी बॉटम एक्स्ट्रा, तीसरी बार होगी टॉप एक्स्ट्रा बार, सॉरी पहली बार होगी टॉप मेन बार, दूसरी बार होगी बॉटम मेन बार, तीसरी बार होगी टॉप एक्स्ट्रा, और जो हमारी चौथी होगी वो होगी बॉटम एक्स्ट्रा। अब ये बॉटम एक्स्ट्रा बीच में क्यों आ रही है, जैसे कि हमने बताया न्यूट्रल एक्सिस के नीचे सेंटर पर ज्यादा मूवमेंट का इफेक्ट होता है, इसी वजह से केवल सेंटर पर ही आती है। अब ये कितना आती है उस चीज को समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। बहुत सारे इंजीनियर्स का डाउट होता है, क्वेश्चन भी होता है कि सर क्या ये जो बीच का पार्ट बचा है उसी के ही नीचे आएगी एग्जैक्टली या थोड़ा आगे भी निकलती है। अगर आप साइड पर जाएंगे देखेंगे तो ये थोड़ा आगे ही निकली हुई होती है अपने टॉप बार जहां पर एंड हो रही है उससे। अब वो कितना आगे निकली, निकलती है ये मैं आपको बता रहा हूं। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं जो कॉलम का जंक्शन उससे one point zero point one five L, clear है, 0.15 एल। अब यहां पर एल कौन सा है, सेम वही समझ लीजिए आप, इफेक्टिव स्पान एल 4 मीटर, तो one point zero point one five L का जो हमारा आंसर आता है वो कितना आता है, 600 एम एम, यानी कि ये जो बॉटम की एक्स्ट्रा बार होगी ये इस जंक्शन से 600 एम एम और सेम इस जंक्शन से भी 600 एम एम अलग हटके यहां से लेकर यहां तक पूरी लगने वाली है, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक लेकर। अब आपको Cutting length निकालना है तो कैसे निकलेगा भाई, क्लियर स्पान कितना है हमारा 3.7 मीटर यहां पर क्लियर स्पान है। अब 3.7 से यहां से 600 हटा दो, यहां से 600 हटा दो, तो हमारा कितना बचता है बॉटम एक्स्ट्रा का 2.5 मीटर हमारी इसकी Cutting length आ जाती है बॉटम एक्स्ट्रा बार की। तो इस तरह से पूरी बार्स हमारी लगती हैं एक beam के फ्रेम में, top top main bar, bottom main bar, top extra और बॉटम एक्स्ट्रा, इस तरह के। अब यहां पर जो एक और केस आता है वो ये आता है कि सर क्रैंक बार भी तो होती है, इसको हम कर्टेल बार भी कहते हैं beam के केस में। तो यहां पर क्या होता है engineer, जो कि जैसा मैंने आपको बताया कि जो हमारा फॉर एग्जांपल ये हमारा न्यूट्रल एक्सिस हो गया, ये न्यूट्रल एक्सिस में यहां पर पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सरल आता है, क्लियर, दो जगह जहां से नेगेटिव और पॉजिटिव मूवमेंट चेंज करता है। तो इस पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सरल पर ही क्या होता है, यहां से टॉप एक्स्ट्रा ऐसे टर्न होके क्रैंक होके नीचे आती है, ये बॉटम एक्स्ट्रा जैसा काम करती है, फिर यहां से ये ऊपर पहुंच जाती है इस तरह से। तो ये बार सेम ही है, इसमें किसी भी तरह का डिफरेंस नहीं है। अगर वो ऐसा कंटिन्यूअस आ रहा है तो ये कर्टेल या फिर क्रैंक बार कहलाता है, अगर नहीं आ रहा है तो क्या होता है, यहां से इसको काट दिया जाता है और यहां से इसको काट के ये अलग टॉप एक्स्ट्रा बन जाता है और ये अलग बॉटम एक्स्ट्रा बन जाता है। इस केस में इस टाइप में बार्स लगाना ज्यादा आसान है और ज्यादा इजी है, वर्किंग में एफिशिएंसी ज्यादा आती है। इसी वजह से आपके टाइम पे हम टॉप एक्स्ट्रा अलग लगाते हैं और बॉटम एक्स्ट्रा अलग से लगाते हैं, क्योंकि यहां पर ये जो बार है, जो ये क्रैंक डिस्टेंस हमारा बनता है जो कि होता है 1.42 एच, क्लियर, 1.42 एच हमारा जो डिस्टेंस होता है क्रैंक का, तो ये डिस्टेंस है ये हमको एक्स्ट्रा मिलता है। क्यों? क्यों जैसे मैंने आपको बताया यहां पर किसी भी तरह का मूवमेंट का इफेक्ट या फर्क नहीं है, तो एक्स्ट्रा डिस्टेंस को मिनिमाइज करने के लिए हम इस टॉप एक्स्ट्रा को अलग और बॉटम एक्स्ट्रा को अलग कैलकुलेट करते हैं। सो इंजीनियर्स, होपफुली इस वीडियो में आपको सारी डिटेल समझ में आ गई होंगी अच्छे से कि कौन-कौन सी बार्स कैसे लग रही है। आप कौन से टॉपिक पर मुझसे वीडियो चाहते हैं नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इस वीडियो को एंड करते करते मैं आपको एक बहुत ही यूजफुल इंफॉर्मेशन जरूर देना चाहूंगा कि जैसे मैंने बताया था कि अगर आपको Cutting length जाननी है तो इस वीडियो को आप जरूर फॉलो करिए।
और उसी के साथ साथ बहुत सारी चीजें डिटेल पर आप मेरे साथ रेगुलरली यूट्यूब पर सीखते रहते हैं, लेकिन पर्सनली आप मेरे साथ डिटेल पर beam, column, slab, footing, stair के छज्जा, पाइल, पाइल कैप, हर एक चीज का ड्राइंग रीडिंग से लेकर bar bending schedule, bill of steel, पूरे प्रोजेक्ट का स्टील कैलकुलेट करना सीखना चाहते हैं तो आप बिल्कुल हमारे साथ जुड़ सकते हैं बिल्डिंग प्रैक्टिकल training पे, जो कि civil guruji ने नया लॉन्च किया है। बिल्डिंग प्रैक्टिकल training सिर्फ और सिर्फ स्पेशलाइज्ड बिल्डिंग के पार्ट के लिए, जिसमें कि तीन महीने की training ऑनलाइन कोर्स है ये। तीन महीने आप महीने में आप एकदम एक्सपर्ट बन जाएंगे बिल्डिंग के training के पार्ट में, जिसमें आपको सीखने को मिलता है बिल्डिंग एस्टिमेशन एंड प्लानिंग, उसके साथ साथ सर्वे के लिए field work, bar bending schedule का कैलकुलेशन और उसी के साथ साथ एडवांस bar bending schedule यानी कि एक्सेल में किस तरह से आप BBS बना सकते हैं, quantity survey and rate analysis Excel के साथ। और थर्ड महीने में आप सीखते हैं बिलिंग का वर्क एमबी बुक के साथ और उसी के साथ साथ बिल बुक के साथ, reconciliation of material, DPR, daily progress report बनाना और कॉन्ट्रैक्ट एंड टेंडरिंग। ये सारी की सारी चीजें जो कि आपके बिल्डिंग में आपको एक्सपर्ट बनाती है, आपको एकदम प्रोफेशनल बनाती है, सारी training आप कर सकते हैं civil guruji के तीन महीने के ऑनलाइन मॉड्यूल के साथ, जो कि है बिल्डिंग प्रैक्टिकल training. सिर्फ और सिर्फ मंथली ईएमआई पे तीन हजार चार सौ सत्तासी रुपए, three thousand four hundred eighty seven rupees monthly EMI पर आप सीख सकते हैं तीन महीने की। कॉल कर सकते हैं nine triple one double zero one two three four पर और ज्यादा जानकारी लेने के लिए काउंसलर से बात कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको जॉब डिटेक्टिव के थ्रू जॉब असिस्टेंस भी मिलता है कि किस तरह से आप सारी चीजें डिटेल पर सीख सकते हैं। और इस तीन महीने के training कोर्स की में जो आपको सर्टिफिकेशन मिलते हैं हर एक पार्ट के लिए, estimation, billing, BBS, QSRA, contract and tendering, surveying के हर एक तरह के सर्टिफिकेशन भी मिलते हैं। आप एप्लीकेशन और गूगल पर जाकर इंजीनियर्स के रिव्यूज भी देख सकते हैं कि उनको इस training से कितना फायदा हो रहा है और वो खुद को अलग-अलग जगह कितनी आसानी से प्लेस कर पा रहे हैं। अगर आप भी चाहते हैं हमारे साथ training करना तो बोल्ड लाइन नंबर nine triple one double zero one two three four पर जरूर कॉल करिएगा इंजीनियर्स। और इसका डिटेल कंटेंट अगर आप जानना चाहते हैं पीडीएफ का, तो वो भी नीचे लिंक का डिस्क्रिप्शन पे मैंने दिया है, तो उसको भी आप डाउनलोड करके पूरी डिटेल कंटेंट पढ़ सकते हैं और सारी की सारी चीजें, सारी training civil guruji के साथ कर सकते हैं। सो इंजीनियर्स, होपफुली आपको सारी की सारी चीजें इस वीडियो में समझ में आई होंगी। अगर आप मुझसे और लाइक और चाहते हैं कि मैं आपके लिए वीडियोस बनाऊं तो जरूर कमेंट करके बताइए। एक बार फिर से मैं कहना चाहूंगा कि लाइक जरूर करिएगा और इस वीडियो को अगर आप एक लाख व्यू से ज्यादा पहुंचाते हैं तो आपकी जितनी भी डिमांड्स है, जो भी आप मुझसे कमेंट करते हैं, मैं उसको रेगुलरली कंटिन्यूअसली जरूर बनाते रहूंगा। सो इंजीनियर्स, किस बात का इंतजार करना है खास, तो चलो हमारे साथ civil की बात गुरुजी के साथ स्टार्ट योर लर्निंग नाउ। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में इसी जोश और इसी जुनून के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।